ये BLDC motor है जो कि घर पे बनाई गई है और इसका आरपीएम है दस हजार आरपीएम और इसको मैंने बनाया है bike की खराब Magnet coil से। इस motor को बनाने का खर्चा अगर देखा जाए तो चार सौ रुपए के अंदर ये बनके तैयार हो चुकी है। शायद आपको यकीन नहीं हो रहा होगा क्योंकि मार्केट में मिलने वाली छोटी साइज की BLDC motor भी हजारों रुपए के आसपास आती है। इस बात पे यकीन करने के लिए इस वाली वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। तो चालू करते हैं फटाफट से वीडियो और देखते हैं इस BLDC motor को आप घर पे कैसे बना सकते हो। तो हमें सबसे पहले लेना होगा bike का खराब Magnet coil. ये खराब वाला है तो आपको bike रिपेयरिंग शॉप पर इजीली मिल जाएगा, कहीं से भी ले सकते हो। अब भाई इसको परचेज करने से पहले आपको ध्यान रखना होगा कि इसका जो स्टेटर है उसके अंदर जो कोर की संख्या वो तीन के पहाड़े के अंदर आनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए छः हुआ, नौ हुआ, बारह हुआ या पंद्रह हुआ। अब यहाँ पर देख सकते हो जो मेरा स्टेटर है इसके अंदर कोर की संख्या बारह है। आपको भी ध्यान रखना है बारह का या पंद्रह का या फिर नौ का आपको परचेज करना है। अब इसके ऊपर जो रोटर देख रहे हो आप, इसके अंदर मैग्नेट लगे होंगे। इन मैग्नेट को हमें यहाँ पर निकालना होगा। तो इसके लिए आपको इसको गर्म करना होगा। गर्म करने से इसका ग्लू जो है वो जल जाएगा और मैग्नेट जो आप इस टाइप से निकाल सकते हो। ये जो मैग्नेट है इस प्रोजेक्ट के अंदर तो काम नहीं आने वाली है, तो आप किसी और प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ ले सकते हो इस मैग्नेट का। और ये मार्केट में काफ़ी कम मिलती है और महंगी भी मिलती है, तो इनको आप संभाल के रख लेना। अब यहाँ पर जो स्टेटर है, इस स्टेटर में आप देख सकते हो कि वाइंडिंग की गई है। तो यहाँ पर इस वाइंडिंग को मैं कट करके निकाल लेता हूँ। और जब तक मैं इसको कट करके निकालता हूँ, जब तक आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से कर देना। और आप वीडियो को किस गाँव से देख रहे हो, आपका नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करके लिखना, ताकि मुझे पता रहे कि मेरी वीडियो कहाँ तक जा रही है। और अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लेना, और फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फॉलो ज़रूर कर लेना। यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसकी वाइंडिंग निकाल दी है। और अब यहाँ पर जो रोटर है हमारा, रोटर काफ़ी ज़्यादा गंदा हो रहा है, तो इसको मैं थोड़ा क्लीन कर देता हूँ। इसके लिए यहाँ पर मैं इसकी घिसाई करके अच्छे से साफ़ करूँगा। इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था, इसलिए मैंने वीडियो को स्किप कर दिया है। यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा जो स्टेटर है इसके ऊपर हमें वाइंडिंग करना स्टार्ट करना होगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, एक वायर लेना होगा कॉपर का, जो कि आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा। इसका वायर का जो नंबर है वो पच्चीस सौ एक का यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं एक वायर से इसके अंदर वाइंडिंग नहीं करने वाला हूँ, मैं पांच वायर को एक साथ मिलाकर इसको वाइंडिंग करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं एक ही वायर को पांच बार यहाँ पर लपेट दूंगा, जिसे हमारे जो है पांच वायर एक साथ आ जाएंगे। तो देखो भाई, मैं जो जुगाड़ लगा रहा हूँ उसी टाइप से आप भी लगा सकते हो। वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। दस मिनट की वीडियो जो होती है उनको बनाने में तीन से चार दिन लग जाते हैं, रातों की मेहनत लगती है, दिन में भी काफ़ी ज़्यादा काम होता है। तो बहुत सारे लोग बस वीडियो को देख लेते हैं, पेज को फॉलो नहीं करते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो उसमें यार भाइयों आपका कुछ लगता नहीं है, बस हमें जो मेहनत होती है ना, उस मेहनत का हमें फल मिल जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हो भाइयों, इस टाइप से जो है हमने पांचों वायर को एक साथ लगा दिया है। अब यहाँ पर इसकी वाइंडिंग चालू करते हैं। तो यहाँ पर देखो मैंने जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसमें मैंने एक वाइट कलर की टेप लगा दी है और यहाँ पर लगा दिया है ए वन, यहाँ पर लिख रहा हूँ ए वन। ठीक है भाइयों, हम यहाँ पर तीन वाइंडिंग करेंगे, A one, B one और सी वन। तो यहाँ पर सबसे पहले ए वन को हम लेंगे और यहाँ पर कोई सा भी एक कोर ले लीजिए और उसके अंदर वाइंडिंग स्टार्ट करना चालू करना है। अब आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो सभी वाइंडिंग होगी वो सारी की सारी क्लॉकवाइज होगी। आपको ध्यान रखना है कि सारी की सारी वाइंडिंग जो होगी वो क्लॉकवाइज करनी है, आपको चेंज नहीं करनी है। और यहाँ पर मैं एक कोर के अंदर जो है चौबीस टर्न ले रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हो मैंने चौबीस टर्न ले लिए हैं एक कोर के अंदर। उसके बाद दो कोर छोड़ना है हमें और तीसरे वाले के अंदर वापस से वाइंडिंग करना स्टार्ट करना है। देख सकते हो भाई मैंने एक कोर के अंदर लगा दिया, दो कोर को छोड़कर हम वापस से वाइंडिंग करेंगे। उसके बाद फिर दो कोर छोड़ेंगे, फिर तीसरे के अंदर वाइंडिंग करेंगे, फिर दो छोड़ के फिर तीसरे के अंदर करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो हमने जो है बारह कोर का लिया ना, तो इसके अंदर चार कोर के ऊपर हमारे ए वन की वाइंडिंग होने वाली है। तो मैं फटाफट से वाइंडिंग चालू कर देता हूँ। और आपको ध्यान रखना है ए वन जो हमने लिया था उसके वाइंडिंग होने के बाद जो हम तीसरे वाले के अंदर चालू करेंगे वाइंडिंग, तो वायर के बीच में कट नहीं होना चाहिए। वो एक ही वायर जो है ना हमारा वो सीधा के सीधा ए वन जो हमारा स्टार्ट होगा, उसके बाद दो कोर छोड़ के फिर तीसरे के अंदर, फिर दो कोर छोड़ के तीसरे के अंदर जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि इसके अंदर जो बारह कोर का मैं यूज़ कर रहा हूँ आपको इसी टाइप से यूज़ करना है। और देख सकते हो मैंने चार वाइंडिंग यहाँ पर कर दी है। तो फाइनली गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो आप कि हमने जो स्टार्टिंग पॉइंट था उसको नाम दिया था ए वन, और यहाँ पर जो एंडिंग पॉइंट है इसको यहाँ पर मैं नाम दे दूंगा ए टू। तो यहाँ पर इसी टाइप से हमें दो वाइंडिंग और करनी होगी इसके अंदर, जिसका नाम रहेगा बी वन सी वन। तो यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा नेक्स्ट वाला पॉइंट है इसके अंदर हम यहाँ पर दूसरे वाले के अंदर बी वन करना है और तीसरे वाले के अंदर सी वन यहाँ पर करना होगा। तो फाइनली यहाँ पर मैंने फटाफट से वाइंडिंग कर दी है और यहाँ पर देख सकते हो अब हमें इसके अंदर वायरिंग करनी होगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो हमारे एंडिंग पॉइंट और स्टार्टिंग पॉइंट है उनको जलाकर यहाँ पर जो ऊपर की साइड में कोटिंग होती है इसके अंदर, इसको हम यहाँ पर हटा देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा ए वन है उसको सी टू से कनेक्ट करना है, बी वन जो है इसको ए टू से कनेक्ट करना है और सी वन जो है इसको बी टू से कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने डेल्टा वायरिंग कर दी है इसके अंदर और अब यहाँ पर मैं इसके अंदर सोल्डरिंग कर दूंगा। अब ध्यान रखना है आपको कि सोल्डरिंग करने से पहले इसको जलाकर ऊपर से जो कोटिंग होती है उसको हटा दीजिए, वरना सोल्डरिंग नहीं होने वाली है। अब यहाँ पर मैंने क्या करा है, तीनों पॉइंट पे तीन वायर लगा दिए। जैसे हमारी BLDC motor होती है, ड्रोन की motor, उसके अंदर तीन वायर होते हैं, उसी टाइप से यहाँ पर मैंने तीन वायर लगा दिए इसके अंदर सोल्डरिंग करके। और यहाँ पर जहाँ पर सोल्डरिंग हुई है वहाँ पर मैंने हीट श्रिंक लगा दिए ताकि यहाँ पर जो है शॉर्ट सर्किट ना हो सके। आप यहाँ पर जो टेप भी यूज़ कर सकते हो, टेप लगा सकते हो इसके अंदर। फाइनली आप देख सकते हो जो हमारे तीनों वायर है, इन तीनों वायर के आगे साइड में मैंने बुलेट कनेक्टर लगा दिया ताकि हम यहाँ पर ईएससी के साथ में इनको कनेक्ट कर सकें। अब यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा राउटर है, इस राउटर को ऊपर की साइड में इसको लगाना होगा और बीच में यहाँ पर हमें क्या करना होगा, एक जुगाड़ लगाना होगा ताकि हम इसको बीच में सेट कर सकें। तो यहाँ पर मैंने ये थ्री डी प्रिंटेड से बनाया है। आप देख सकते हो हमारे राउटर और जो हमारा जो स्टेटर है उन दोनों के बीच में हमने यहाँ पर इस टाइप के माउंट बनाए। आप इनको प्लास्टिक से भी बना सकते हो, प्लास्टिक पाइप का यूज़ करके। अगर आपको नहीं बनाना आता है तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, उसका भी मैंने जुगाड़ बताया। अब यहाँ पर मैंने इसको बीच में लगा दिया इस टाइप से और यहाँ पर मैं सुपर ग्लू से चिपका दूंगा ताकि ये मजबूती से लग सके यहाँ पर।
अब यहाँ पर देख सकते हो जो राउटर है हमारा, इसके बीच में भी यहाँ पर इस टाइप से कनेक्ट कर दूंगा मैं इसको और यहाँ पर सुपर ग्लू से चिपका दूंगा। भाइयों मैंने इसी टाइप की एक motor और पहले बना रखी है, पहले मैंने इसको चेक किया है, उसके बाद आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो इसके अंदर बेरिंग भी लगा दिया इस टाइप से, बेरिंग यहाँ पर मैं लगा देता हूँ इसके अंदर। और यहाँ पर देखो बेरिंग एक ऊपर की साइड में लगा रहा हूँ, एक नीचे की साइड में लगा रहा हूँ, ताकि हमारी जो motor है वो काफ़ी स्मूथ चले और आरपीएम हमारा काफ़ी अच्छा मिल जाए हमें। हम डायरेक्टली प्लास्टिक के अंदर हम शाफ्ट लगाएंगे तो ये हमारी गर्म होकर पिघल सकती है। अब यहाँ पर मैं एक एट एम एम की शाफ्ट यूज़ कर रहा हूँ। ये शाफ्ट नहीं है आपके पास तो आप मोटा कीला भी यूज़ कर सकते हो एट एम एम का और इसको लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसके अंदर इस टाइप से लगाकर ठोक दूंगा इसको, अच्छे से टाइट हो जाएगी। अब यहाँ पर देखो भाई, इसको आपको ध्यान रखना है कि अगर ये ढीला रहे तो आपको सुपर ग्लू से चिपका दीजिए। वैसे मैंने इसको टाइट बनाया, ये टाइट लग जाएगा। अब हमारा स्टेटर और यहाँ पर जो राउटर है इन दोनों को आपस में मिला देंगे और यहाँ पर हमारा motor चलना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन भाई एक कमी इसके अंदर ये रह रही कि इसके अंदर मैग्नेट लगाना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो हमें मैग्नेट लगाना होगा ताकि मैग्नेटिक फील्ड जो मैग्नेट के साथ में काम करे और motor चल सके। तो यहाँ पर मैं बीस इंटू दस इंटू दो एम एम की मैग्नेट का यूज़ कर रहा हूँ, नियोडियम मैग्नेट का। नियोडियम मैग्नेट के अंदर यहाँ पर दो पोल होते हैं, एन पोल और एक एस पोल होती है। तो आपको ध्यान रखना होगा इन पोल का, अगर आपने गलत लगाया तो motor नहीं चलने वाली है। तो यहाँ पर मैंने अब देखो कि जो हमारा कोर है उस कोर के अनुसार हमें यहाँ पर इसके अंदर मैग्नेट लगानी है। अगर आपकी कोर ज़्यादा हो तो आपको ज़्यादा मैग्नेट लगानी होगी, अगर बारह कोर है तो बारह आप मैग्नेट लगा दीजिए इसके अंदर। अब मैग्नेट लगाने का भी तरीका देखिए, आप डायरेक्टली इस रोटर के ऊपर भी लगा सकते हो इस टाइप से मैग्नेट, अगर आपके रोटर पे जगह कम है तो। अभी देखो मेरे जो रोटर है और हमारा जो स्टेटर है, इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा दूरी है। इससे क्या होगा भाई, वो मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेट के बीच में काफ़ी ज़्यादा दूरी होगी तो टॉर्क नहीं मिलेगा, स्पीड नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर देखो मैंने जो पहले motor बनाई थी, मैंने पहले खुद ने ट्राई की है motor बनाकर, तो ये अच्छे से काम कर रही है, इसलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। ऐसा नहीं कि फेक वीडियो बनाता हूँ मैं। यहाँ पर देखिए मैंने जो प्लास्टिक पाइप को गर्म किया, शीट बनाई और एक राउंड सर्किल बनाकर यहाँ पर मैग्नेट को चिपकाया है। इसके अंदर ही मैंने जुगाड़ किया है, आप कर सकते हो इस टाइप का जुगाड़। अभी यहाँ पर मैंने क्या करा है कि एक थ्री डी प्रिंटेड इस टाइप का माउंट बनाया है, मैग्नेट माउंट बनाया है। ये अगर आपके पास थ्री डी प्रिंटर है तो आप बना सकते हो, अगर आपके पास थ्री डी प्रिंटर नहीं है तो जैसे मैंने पहले वीडियो में जुगाड़ करा था, मतलब पहले जो motor के अंदर जुगाड़ किया था उसी टाइप से आप कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने जो है इसके अंदर जो है मैग्नेट लगाना स्टार्ट कर दिया है। आप देख सकते हो एक मैग्नेट जो है हमारे नॉर्थ पोल वाली होनी चाहिए, दूसरी जो साउथ पोल की होनी चाहिए। इसी टाइप से नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ इसके अंदर आपको लगानी है। उसके बाद यहाँ पर आप देखो मैग्नेट को मैंने इसके अंदर फिट कर दिया है और सुपर ग्लू से अच्छे से टाइट चिपका दूंगा। भाई वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत पड़ी है और काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी लगी है। तो आपने अभी तक पेज को फॉलो नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लेना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मुझे कि वीडियो कैसी लग रही है आपको। फाइनली गाइस हमारी motor यहाँ पर बनके तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर इसको हम चालू करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक वाइसर लगा दिया इसके अंदर ताकि यहाँ पर स्मूथ रहे और यहाँ पर मैं इस motor को फिट कर दिया हूँ। अब यहाँ पर मेरे पास एक चालीस एम्पियर की ई एस सी है जो कि हमारे ड्रोन के अंदर लगती है, उसी ई एस सी से हम इसको चलाने वाले हैं। तो फाइनली मैं फटाफट से इसका जो है कनेक्शन कर देता हूँ इसके अंदर। और यहाँ पर अब मैं एक बैटरी यूज़ कर रहा हूँ जो कि फोर एस बैटरी है और यहाँ पर अब इसको चला करके देखते हैं। तो देखिए भाई यहाँ पर साउंड सुनिए।
जैसे आप बैटरी कनेक्ट करोगे ये साउंड भी देगा और ये जो motor है सेल्फ स्टार्ट motor है, आपको इसको धक्का देने की जरूरत नहीं है। यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस मिलेगी आपको जिनमें आपको BLDC motor बनाकर दिखाई गई है, लेकिन उनको चलाने के लिए धक्का देना पड़ता है स्टार्टिंग में। लेकिन ये जो motor बनाई है हमने ये सेल्फ स्टार्ट motor है, आपको डायरेक्टली इसको कनेक्शन कीजिए और डायरेक्टली चालू हो जाएगी, जैसे ड्रोन की motor चलती है। इसका साउंड सुनिए, आपको साउंड सुनकर इसका स्पीड का पता लग जाएगा। इसका स्पीड बहुत ही ज़्यादा है भाई, आपको आरपीएम भी चेक करके दिखाऊंगा मैं। तो देखो भाइयों, आपने अभी हाल जो हमने होममेड जो है motor बनाई है उसका स्पीड इतना ज़्यादा स्पीड है कि यहाँ पर हम जो कंट्रोल नहीं कर सकते हाथ में पकड़कर। मैं इसको हाथ में पकड़ कर डायरेक्टली नहीं चला सकता, वरना हमारे हाथ से छूटने पर ही हमें चोट लग सकती है। इसी टाइप से मैंने एक और motor बना रखी पहले, जो मैंने ट्रायल करा था कि बनती है या फिर नहीं चलती, कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो इसमें मैंने सोल्व किया था। और इसको मैंने एक पटिए पे लगा रखा है ताकि यहाँ पर हम इसको फुल आरपीएम पे चला सकें और यहाँ पर इसका स्पीड भी हम चेक कर सकें। तो यहाँ पर इसका मैं कनेक्शन करके दिखाता हूँ और इस motor से आपको आरपीएम चेक करके दिखाऊंगा। तो मैं इसका कनेक्शन कर देता हूँ और फाइनली गाइस अब यहाँ पर हम इसका स्पीड फुल कर सकते हैं। ये दोनों motor जो है भाइयों एक ही आरपीएम पे चलती है, इन दोनों की वाइंडिंग भी एक ही है, कोर भी एक ही है और सब कुछ एक ही है इसके अंदर। तो यहाँ पर दोनों का जो पावर है एक जैसा है। तो यहाँ पर मैंने पटिए पे इसलिए फिट किया है ताकि इसका स्पीड हम चेक कर सकें। अभी यहाँ पर आप सभी ने देखा कि इसका स्पीड कितना ज़्यादा है, इसका साउंड सुनकर ही आपको पता लग गया होगा कितना ज़्यादा स्पीड है। अभी यहाँ पर मैं इसका स्पीड भी चेक करके दिखाऊंगा। जब मैंने इस motor को बनाया था और इसका जब चेक किया था, इसका दस हज़ार आरपीएम तक चला गया था। अभी यहाँ पर जो है motor हमारी जो है काफ़ी स्पीड पर घूम रही है। अब इसका हम आरपीएम भी चेक करके आपको दिखाएंगे। अब आपको ध्यान रखना होगा ये जो motor है भाइयों, इस motor पर मैंने जो है 40 एम्पियर की एसी और 4S बैटरी से कनेक्ट करके दिखाया है। इसमें जो बैटरी अभी डाउन हो चुकी है, तो यहाँ पर देख सकते हो आठ हज़ार आरपीएम हमारा शो करेगा ये। देखिए भाइयों यहाँ पर जो आरपीएम देखो तीन हज़ार आरपीएम तक चला गया है, चार हज़ार आरपीएम, छः हज़ार आरपीएम, सात, आठ, आठ हज़ार सात सौ। तो भाई यहाँ पर देख सकते हो भाई हमारा आरपीएम जो है आठ हज़ार सात सौ आया इसके अंदर। लेकिन भाई मैंने जब इसका फर्स्ट टाइम पे ट्रायल किया था, जब हमारा जिसके अंदर दस हज़ार आरपीएम से ऊपर गया था। फाइनली गाइस आप सभी ने देख लिया कि हमारी जो BLDC motor है वो कितनी पावरफुल है, कितना ज़्यादा आरपीएम है। और यहाँ पर जो इस motor को हमने चार सौ रुपये के अंदर बनाकर दिखा दिया है, क्योंकि ये जो पूरी बॉडी है ना भाई, ये आपको कबाड़े के अंदर मिल जाएगी इजीली। ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में आपको पूरा सिस्टम मिल जाएगा। इसके अंदर वायरिंग और मैग्नेट अगर बात कर ली जाए तो दो सौ रुपए के अंदर वो इजीली आ जाएगी। तो चार सौ रुपए का मोटा मोटा खर्चा है और हमारी motor बनके तैयार हो जाएगी। अब भाई आप कमेंट करके मुझे बताओ कि इस motor से क्या किया जाए। मेरे दिमाग में एक आइडिया है कि इसके अंदर एक गियर बॉक्स बना दिया जाए जिससे इसका टॉर्क हमें मिल सके और एक इलेक्ट्रिक साइकिल जो इससे बनाई जाए। इस छोटी सी motor के अंदर गियर बॉक्स लगा दिया जाए और इसका जो टॉर्क निकाला जाए तो बहुत ज्यादा आ सकता है, क्योंकि इसका जो आरपीएम है वो आठ हजार से दस हजार आरपीएम है, जो काफी ज्यादा होता है। हमें यहाँ पर जो गियर बॉक्स लगा के इससे टॉर्क निकालना है। और अगर आपके दिमाग में कुछ भी आइडिया आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर डाल देना कि विशाल भाई ये चीज बनाओ इस motor से, मैं आपकी कमेंट पढ़ूंगा और उसके ऊपर जो है प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश करूंगा। तो भाई कैसे लगा आपको ये वाला वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय एवरीबॉडी।